हेलो स्टूडेंट्स, सभी के घर में जब भी बच्चे बोलते हैं कि मैं GP RATING करूंगा, GP RATING करूंगा, तो पेरेंट्स के ऊपर बहुत प्रेशर रहता है कि कितना पैसा लगेगा, एक्चुअल कितना लगेगा, क्योंकि GP RATING भी ऐसा कोई सस्ता कोर्स नहीं है। एंट्री सस्ती है, GP RATING में एंट्री बहुत ही सस्ती है। GP RATING का eligibility criteria tenth standard pass, 40% marks overall and English में 40 मार्क, इतनी ही क्राइटेरिया है। तो ये तो करीब करीब सारे बच्चे 90% of the students must be fulfilling this criteria. तो अभी GP RATING मुझे करना है तो एक तो बहुत पैसे लगते हैं, तो बहुत मतलब कितने पैसे लगते हैं वो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ, और उसमें GP RATING करने के लिए डेंजर्स क्या है वो भी बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो मेरा ज़्यादा करके पेरेंट्स लोगों के लिए है और बच्चों के लिए है। बच्चों समझ जाइए कि GP RATING एक तो पैसा लगता है और दूसरे उसमें डेंजर्स क्या है। तो ये समझने के लिए ये वीडियो मैं आपके लिए बनाया हुआ है। देखिए यहाँ अभी कैसे कैसे कितने पैसे लगते हैं। GP rating course, estimate of expenses, this is expenditure head and these are the rupees whatever you require. So first and foremost is सारे मैरीटाइम कोर्सेस है उसके लिए PASSPORT की ज़रूरत है, तो PASSPORT तो एडमिशन से पहले होना ही चाहिए। तो PASSPORT एप्लीकेशन फ़ी है 1500 रुपया और उसके EXPENSES और आएंगे मे बी 500 700। एजेंट आप यूज़ किया तो करीब करीब 2000 में PASSPORT हो जाएगा, 2 से अढ़ाई हज़ार। ओके, उसके बाद में हर बच्चे को medical from DGS approved doctor ये करवाना पड़ेगा कॉलेज के एडमिशन से पहले। तो कोई कोई डॉक्टर 1000 रुपया लेते हैं या तो 1500 रुपया लेते हैं। तो मैं ये एवरेज एक कॉस्ट आपको देने के लिए बनाया हुआ है। सो 2000 रुपये PASSPORT के लिए, 1500 रुपये मेडिकल के लिए। Okay, filling up forms, interviews, entrance test of good institute. What do you mean by good institute? Good institute मतलब जहाँ पे आपको सही तरीके से पढ़ाई हुई होगी और उसके बाद में आपको नौकरी भी मिलेगी। तो नौकरी मिलना ये सबसे बड़ी दिक्कत है GP RATING के लिए। तो तो उसके लिए मैं गुड इंस्टीट्यूट बोलता हूँ। मैंने एक वीडियो बना के डाला हुआ है कि कहाँ कहाँ अप्लाई करना चाहिए, जैसा टी एस रहमान है, न्यूसी का ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है गोवा में, या तो ग्रेट ईस्टर्न है, ऐसे तीन इंस्टीट्यूट मैं तो आइडेंटिफाई किया हुआ है। चौथा इंस्टीट्यूट मैं दिया है नाम सेवन आइलैंड शिपिंग का मैरीटाइम ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। तो ये चार institute you can categorize them as a good institute और उनके फॉर्म भरना, ऑनलाइन फॉर्म भरना, रजिस्ट्रेशन करना, ऑनलाइन एग्ज़ाम देना और उसके बाद में इंटरव्यू के लिए आना और इंटरव्यू देके सिलेक्ट होना, उसके लिए मैं छोड़ रहा हूँ करीब करीब पाँच पाँच हज़ार रुपये। ओके, पाँच हज़ार रुपये थोड़े से कम है, लेकिन पाँच हज़ार रुपये में हो सकता है गुजारा। देन ये कोर्स जो है ये आपका जीपी कोर्स है, इसमें ये S T C W five basic courses ये इंक्लूडेड है। तो आपका ये कोर्स है छः महीने का, this course is of six months duration and six months duration में ये S T C W five basic courses जो अठारह दिन की आ, लंबाई में होते हैं, तो वो सारे इंक्लूडेड है कोर्स में। तो जिसके लिए कभी-कभी कोई इंस्टीट्यूट अलग से पैसा लेती है, तो हो सकता है पंद्रह हजार रुपया उसकी फी लगे या तो नहीं भी लगे। नहीं लगे कभी जब भी इंस्टीट्यूट फी, ये जो है institute fee including course material, uniforms and hostel, तो रहने का छः महीना रहने का, यूनिफॉर्म, बॉयलर सूट्स और कोर्स मटेरियल ये देने के लिए करीब करीब फ्री फी रहती है two lakh fifty thousand rupees on average, अढ़ाई लाख की फी रहती है। और बहुत सारे इंस्टीट्यूट में ये फी अढ़ाई लाख की फी, ये S T C W fee भी उसमें इंक्लूड रहती है। लेकिन कोई कोई इंस्टीट्यूट क्या करते हैं, आपसे फी लेते हैं, बाद में बोलते हैं आपको ये कोर्स करना पड़ेगा और अलग से पैसा उसके लिए S T C W courses के लिए लेते हैं। हालांकि this is part and parcel of the GP rating six month pre sea training course. तो इसके बाद में ये कोर्स होगा छः महीने के बाद आपको all India exit exam pass करके बाद में, और ये S T C W course होने के बाद you can apply, means institute will apply for you for C D C. तो CDC ये सात सौ रुपया उसका फी है, ऑनलाइन आपको ही भरना है, इंस्टीट्यूट सारा इंतजाम करेगी, आप खाली फी भरना है। तो यहाँ तक बात हो गई। उसके बाद में आपके पास समय है और पैसा है तो OCTO कर, OCTO कोर्स कर लीजिए। OCTO कोर्स है oil and chemical tanker operation course, छः दिन का रहता है, और गैस टैंकर कोर्स रहता है पाँच दिन का। तो ये दो कोर्स आप कर लीजिए। ओके, तो ये है चार हज़ार और चार हज़ार उसका फ़ी है, एवरेज फ़ी। कभी-कभी साढ़े तीन हज़ार में होता है, चार हज़ार में होता है, लेकिन ये कोर्स आपको करने के लिए करीब करीब दो वीक रहना पड़ेगा और वो रहने के लिए लॉजिंग बोर्डिंग अलग से खर्चा है। तो लॉजिंग बोर्डिंग का खर्चा जो जगह में आप रहते हो, जो सिटी में आप ये कोर्स करने वाले हो, उसके ऊपर डिपेंड है। ओके, तो ये हो गया आपका GP RATING COURSE. छः महीने का GP RATING COURSE किया, आपके हाथ में CDC आई, आपने all India exit exam pass किया और आपको करना है तो ये दो कोर्स कर लीजिए। इसके बाद में आपका जीपी रेटिंग्स का प्रॉब्लम स्टार्ट है। PLACEMENT, ये देखिए मैं रेड से लिखा हुआ है। तो GP RATING के करीब करीब सैंतालीस सैंतालीस कॉलेजेस है जो GP RATING COURSE करवाते हैं, लेकिन बहुत सारे कॉलेजेस में, बहुत सारे इंस्टीट्यूट में PLACEMENT नहीं है। तो PLACEMENT नहीं है तो कहाँ जाओगे? तो PLACEMENT नहीं है तो कितने GP boys are coming out from the institutes और passing the exam every six months? करीब करीब पाँच हजार बच्चे, फाइव थाउजेंड, पाँच हजार बच्चे पास होके निकल रहे हैं और जॉब खाली few hundreds, few jobs are there. तो ये बहुत बड़ा डेंजर है जीपी कोर्स करने में। तो इसीलिए बेहतर है कि आप एडमिशन, मैंने जो बताया पांच इंस्टीट्यूट ऊपर, जो T A training ship Rahman, New Sea training institute Goa, Great Eastern Shipping Institute and Seven Island Shipping, ये चार इंस्टीट्यूट में जीपी कोर्स किया तो आपको उम्मीद है कि आपको नौकरी मिल जाएगा। उसमें से ग्रेट ईस्टर्न और सेवन आइलैंड, उसमें तो नौकरी पक्का है क्योंकि वो शिपिंग कंपनी के कॉलेजेस है, तो शिप में आपको भेजेंगे ही भेजेंगे। ट्रेनिंग शिप रहमान में एंग्लो ईस्टर्न का PLACEMENT रहता है और न्यूसी में भी एंग्लो ईस्टर्न का PLACEMENT रहता है, लेकिन PLACEMENT नहीं हुआ। PLACEMENT मतलब ये इतना आपने खर्चा किया, अढ़ाई लाख रुपया फी भरा और करीब करीब तीन साढ़े तीन, तीन लाख रुपया खर्चा किया टोटल, तो आपको बाद में PLACEMENT नहीं होगा। तो बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स ये पैसा उधार लेते हैं, बैंक से लेते हैं, लोन लेते हैं, किससे गिरवी रख के लेते हैं। तो PLACEMENT नहीं हुआ तो क्या बीतती होगी, ये जरूर सोचना prior taking admission GP rating course के लिए। और PLACEMENT हो गया तो उसके बाद में आपको है यहाँ US visa application and obtaining US visa in your passport, तो उसके लिए पंद्रह हजार रुपया फी है। कभी-कभी ये शिपिंग कंपनीज आपको इंडक्शन कोर्सेज करवाती है। इंडक्शन मतलब और ट्रेनिंग देते हैं शिप में भेजने से पहले, और उसके लिए पंद्रह से बीस हजार रुपया फी है। तो ये है एक यूएस वीसा और एक है induction course by shipping company, जिसके लिए पंद्रह बीस हजार रुपया लगता है। लेकिन ये सारा चीज़ PLACEMENT के बाद में। तो PLACEMENT ये GP RATING करने वाले बच्चों का बड़ा, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। Getting admission in any institute, 47 institutes are there. बहुत सारे इंस्टीट्यूट ऐसे हैं, आप खिड़की मतलब विंडो में आ जाइए और पैसा भरिए और एडमिशन ले लो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन नौकरी कौन देगा, ये सबसे बड़ी बात है। तो ये पेरेंट्स के लिए वीडियो है। सो बच्चों, आपने ये वीडियो देखा तो आपके माँ बाप को, माँ जी पिताजी को ये वीडियो जरूर दिखाइए और सुनाइए। Okay, so let us see further. तो बच्चों, मैंने आपको GP RATING के कितने EXPENSES है टोटल, उसका एक एस्टिमेट बताया, और खाली पैसा यही उसके लिए अरेंजमेंट नहीं चाहिए, तो पैसे के साथ-साथ में आपको PLACEMENT भी चाहिए, और PLACEMENT ये सबसे बड़ा हर्डल है GP RATING के लिए। तो be aware that there are several agents. As soon as you come out from the institute, बहुत सारे लोग आपको फ़ोन करेंगे, बोलेंगे आ जाइए नौकरी है, हम लोग आपको भेजेंगे, और आपको जाल में फंसा देंगे और आपसे कैश डिमांड करेंगे। तो इसके लिए सावधान, एजेंट से दूर रहिए और अपने, अ, अ, एफर्ट से नौकरी पा लीजिए। ओके, तो I hope this information is useful to you. So please like it, share it and subscribe for the channel. I wish you all the best, best of luck. Thank you so much. Captain Jog is signing off here.